उननने कर्व इन इसपेस पिसली वीडियो में पड़ा था तो अगर आपने नहीं देखा उस वीडियो देखी अब हम इसमें पढ़ेंगे टैनियंट उन्हाइब हमें टैनियंट टू फांच तो फांड इनित बेटर एलांग टैनियंट टू अगीवें निकार यदि कोई करो 가자, गार तो उसकी वह द्यूरी कीसर हो थे, इसके लिए नियूर हम एक करव ड्राक कर लेते हां हमने एक करव ड्रा करें। पिख दो पॉइंट लिया P and Q, एक पॉइंट सेंटर से सभी दूरी को मिला दिया, लेट P बेक्टर R and Q, R प्लस R भी एक कॉंसेक्टिविटी पॉइंट अनकर्व, एक दुनो, P and Q, एक कॉंसेक्टिविटी एक रमागत पॉइंट है, अनकर्व, C पर, पॉइंट बेक्टर P and Q, पॉइंट बेक्टर P and Q, यह दो पॉइंट है, O, P is equal to R, यह नि, O, P is equal to R है, O, Q is equal to R plus delta है, from triangle, हम जानते है, O, P, Q में, यानि, triangle O, Q is equal to, O, P plus P, Q, O, P का माण हम जानते है, R, तो P, Q का माण निकल गया, R plus delta R minus R, R plus delta R minus R, फिर P, Q अब रहा गया, delta R, अब let, अब हमें निकालना है, arc, अब हमें इस arc P, Q का arc निकालना है, तो let, हम जानते let, A, B, यह फिक्स पॉइंट, on the curve, and let, arc A, P is equal to X, देखो, यह let arc A, P is equal to X है, और let, A, Q is equal to S plus delta S, A, Q, तो A, Q is equal to S plus delta S, तो arc P, Q is equal to delta S, हम जानते है, now unit vector along, cod P, Q is equal to vector P, Q बटे magnitude P, तो P, Q का मान, delta R है, तो delta R हो गया, इस का मान, cod P, Q है, तो cod P, Q है, तो हम दोनों तरब नीचे उपर delta S से क्या है, आर्क है, यह मारा cod है, तो arc P, Q लिख सकते हैं, तो हम लिखे हैं, delta S बराबर, arc P, Q बटे card P, हम जानते हैं, when, अगर यह care, इंदम state, इंदम खीचा जाए, तो यह जो P, यह tangent है, इस P, Q को का करने, like करने लएगा, हैनि Q test to, क्या होगा, P हो जाएगा, now when point, Q tends to P, Q to A point P, then cod P, Q tends to tangent at P, यह जो tangent होगा, मारा क्या होगा, P को लाइग करने लएगा, hence unit vector along tangent P, यहनि limit Q tends to P, delta R बटे delta S, arc CP बटे card P, Q, यहनि limit delta S tends to 0, delta R बटे delta S, limit delta S tends to 0, arc P, इसका मान 1 हो जाएगा, क्योंकि दोनों same से हो जाएगे, तो delta R बटे delta S, unit vector T बटे DR बटे DS, यह हम इसको इतना ली सकते है, यह equation है, this is the unit vector along the tangent, यह tangent के लाँग क्या equation है, note, if यह दि R बटे X, Y, Z, where X, Y, Z are components to X, Y, Z है, बटे R के क्या है components है, तो हम जानते है, DR बटे DX बटे DX बटे DX बटे DX, 2Y बटे DS, DJ बटे DX unit vector T, hence, DS बटे DX, DY बटे DX, D, Z, DCR, components of unit vector T, तो यह unit vector T है, तो यह DR बटे DX है, यह unit vector हो गए, यह सब इसके क्या हो गए, unit vector, तो हम जानते हैं, since magnitude of unit vector T is unit square ही, पहले हम इसके magnitude निकाल के, पर इसका square कर देंगे, तो magnitude DR बटे DX को बटे बटे DX को बटे बटे इसको हम इस फॉर्म में लिए सकते हैं, और इसको हम इस फॉर्म में लिखे, ठीक है, अब दोनों में हम DT by, DT by DS को यह कॉमा लिए तो इसको सभी लिख दिया, अब DT by DS को इस set भीजिए, तो DX by DT का square बटे यह सब आ गया, अब DX करडिम हो गया, DT उधा चला गया, अब इंटिग्रेट कर दी हम, D0 से T तो, S बराबर हमारा आ गया, इतना सारा आ गया, ठीक है, यह हमारी क्या होगे, दूरी है, अगर करो कोई किसे करो को हम 10 ने ठीच दे तो उसकी दूरी कैसे निकाल दे, मालों एक क्वेस्टिन आगा उसी सबसे